मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। अगर आपको मेरे चैनल की स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए। ओके, फिर Pure soul का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि मिस्टर और मिसेस वी विंग को लेने जा रहे थे। अब आगे इधर लैंड मेंशन की रौनक ही अलग थी। पूरा परिवार बहुत ही खुश था। सिचन और विंग के घर आने से परिवार पूरा हो गया था। सब विंग की बहुत ही केयर कर रहे थे, उसे इम्पोर्टेंस दे रहे थे। विंग को भी ये सब अच्छा लग रहा था। सिचन विंग को तैयार करके ब्रेकफास्ट के लिए नीचे लेके आते हैं। मिस्टर लैन विंग को अपनी गोद में बैठा लेते हैं और कहते हैं, आज विंग को ब्रेकफास्ट मैं कराऊंगा। सब मिस्टर लैन की तरफ देखने लगते हैं और लैंजा अपने डैड से कहता है, डैड आपने मुझे तो कभी गोद में बिठा के नहीं खिलाया, आप विंग को खिला रहे हो। मिस्टर लैन लैंजा से कहते हैं, अब तुम बड़े हो गए हो, जब तुम छोटे थे तब मैं तुम्हें भी गोद में लेके खिलाता था। लैंजा पाउट बनाने लगता है। सिचन लैंजा से कहता है, तुम पाउट बना के बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे। फिर विंग बीच में बोलता है, गगा आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, लैंजा देखो कितना क्यूट लग रहा है। सिचन अपना नकली गुस्सा विंग को दिखाते हैं और कहते हैं, विंग अब तुम मुझसे ज़रा भी प्यार नहीं करते, देखो तुम मुझे जवाब देने लगे हो। विंग भी पाउट बनाने लगता है और कहता है, गगा आप ऐसा क्यों कह रहे हो, मैं तो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ऐसे ही पूरे परिवार का ब्रेकफास्ट टाइम बहुत अच्छे से बीत जाता है। सारे सर्वेंट्स भी ये देख के खुश थे कि पूरा परिवार आखिर खुश है, लेकिन किसी को ये अंदाज़ा नहीं था कि आगे आने वाले समय में क्या होने वाला है। सिचन लैंजा और विंग को अपनी कार में बैठा के स्कूल छोड़ के आते हैं। सिचन लैंजा से कहते हैं, लैंजा विंग का ख्याल रखना। लैंजा भी अपना सर हाँ में हिलाता है। लैंजा विंग दोनों स्कूल के अंदर चले जाते हैं। इधर लैंड मेंशन में एक चमचमाती हुई गाड़ी मेंशन के आगे आके रुकती है। उस कार से एक बहुत ही ब्यूटीफुल कपल बाहर निकलता है। उसका ऑरा कुछ अलग ही लग रहा था। उनके एक्सपेंसिव क्लोथ्स बता रहे थे कि वो कितने अमीर हैं। गार्ड उस कपल को देखते ही पहचान जाते हैं कि ये तो वही कपल है जो बीच-बीच में न्यूज़ चैनल पे आते हैं। वो इतने बड़े बिजनेसमैन थे कि उनको कोई ना पहचाने ऐसा हो ही नहीं सकता। मिस्टर और मिसेस वी गार्ड के पास आते हैं और गार्ड से कहते हैं, हमें लैन से मिलना है। गार्ड मिस्टर और मिसेस वी से कहते हैं, सर मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, मुझे मिसेस लैन से पूछना पड़ेगा कि क्या मैं आपको अंदर भेज सकता हूँ। मिस्टर और मिसेस वी अलाउ कर देते हैं और गार्ड अंदर चला जाता है। जब गार्ड अंदर जाता है तो सीधा मिसेस लैन के कमरे में जाके खटखटाता है। मिसेस लैन गार्ड को अलाउ कर देती है और पूछती है, क्या हुआ, तुम ऐसे भागते हुए क्यों आ रहे हो? गार्ड मिसेस लैन से कहती है, मैम बहुत बड़े बिजनेसमैन आपसे मिलने आए हैं, क्या करूं? मिसेस लैन कहती हैं कि फिर वो ऑफिस क्यों नहीं गए, वो घर क्यों आए हैं? गार्ड कहता है, मैम मुझे नहीं पता, लेकिन वो कह रहे हैं कि बहुत ज़रूरी काम है, क्या मैं उन्हें अंदर भेजूं?
मिसेस लैन गार्ड से कहती है, अगर इतने ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं तो मुझसे पूछने क्यों आए हो, जाओ उन्हें अंदर भेजो। गार्ड बाहर जाकर मिस्टर और मिसेस वी से कहता है, आपको मिसेस लैन ने अंदर बुलाया है। मिस्टर और मिसेस वी मेंशन के अंदर चले जाते हैं और अंदर जाके मिसेस लैन से मिलते हैं। मिसेस लैन जैसे ही मिस्टर और मिसेस वी को देखती है वो पहचान जाती है, क्योंकि उन्होंने भी उन्हें टीवी में कई बार देखा था और कई प्रोजेक्ट दोनों के साथ चल रहे थे। फिर मिसेस लैन मिसेस वी से पूछती है कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ, आप यहाँ पे क्यों आए हैं? मिसेस वी मिसेस लैन से कहती है, मेरे जीवन का बहुत ही इम्पोर्टेंट व्यक्ति आपके पास है, मैं उसे वापस लेने आई हूँ। मिसेस लैन को कुछ समझ में नहीं आता तो मिसेस वी की तरफ देख के कहती है, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, आप क्या कहना चाहती हैं? मिसेस वी मिसेस लैन से कहती हैं, मेरा दो साल का बच्चा जो खो गया था वो आपके पास है, मुझे ये खबर मिली है। मिसेस लैन कहती है, लेकिन मेरे पास तो ऐसा कोई बच्चा नहीं है। फिर मिसेस लैन मिसेस वी से पूछती हैं, क्या आप मुझे उसका नाम बता सकते हो? मुझे नहीं पता, ना ही मैंने देखा है आपके बच्चे को। मिसेस वी अपने बच्चे का नाम विंग बताती है। मिसेस लैन के पैरों के तले ज़मीन खिसक जाती है। उन्हें समझ में नहीं आता कि क्या ये वही विंग है जिसे हम पाल रहे हैं और इतना प्यार करते हैं। ऐसा नहीं हो सकता, मैं इन्हें अपना विंग नहीं दे सकती। मिसेस वी मिसेस लैन से कहती हैं, आप इतना शांत क्यों हो गए विंग का नाम सुन के? आप मेरे विंग को जानती हैं ना? मिसेस लैन मिसेस वी से कहती हैं कि हाँ, हमारे पास एक विंग है तो, लेकिन मुझे नहीं पता कि आप किस विंग की बात कर रहे हो, क्या हमारा विंग ही आपका विंग है? मिसेस वी कहती हैं, क्या मैं आपके विंग से मिल सकती हूँ? मुझे देख के पता चल जाएगा कि वो मेरा वी है या नहीं। एंड मिसेस वी से कहती हैं, आप अपने बच्चे को कैसे पहचानोगे? जब आपका बच्चा खोया था जब तो वो दो साल का था ना, और अब पूरे चार साल बीत गए, अब वो पूरे छः साल का हो गया होगा। मिसेस वी मिसेस लैन से कहती है, आप उसकी फ़िक्र मत करो, हम पहचाने या ना पहचाने, हमारा बच्चा हमें ज़रूर पहचान जाएगा हमें देखते ही। जब मिसेस लैन को कुछ समझ में नहीं आता तो पूछती है, ऐसा क्यों, आपका दो साल का बच्चा आपको पहचान जाएगा? मिसेस वी कहती हैं कि जब वो पैदा हुआ था तो हमें डॉक्टर ने बताया था कि उसकी याददाश्त बहुत अच्छी है, वो अपनी बचपन की चीज़ें भी कभी नहीं भूलेगा, इसलिए वो हमें पहचान जाएगा। मिसेस लैन का दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। वो मन ही मन में दुआ कर रही थी कि ये वाला विंग इनका विंग ना हो। फिर मिसेस लैन कहती हैं, मेरे बच्चे स्कूल गए हैं। मिस्टर और मिसेस भी कहते हैं, आप फ़िक्र मत करो, हम इंतज़ार कर सकते हैं। मिसेस लैन दोनों को अंदर ले जाकर लिविंग रूम में बैठा देती हैं और दोनों के लिए स्नैक्स लेके आती हैं।
इधर स्कूल में विंग का स्कूल टाइम बहुत ही अच्छे से जा रहा था। लेंजा और विंग ज़्यादातर समय एक साथ ही थे। विंग वेंचाओ से भी बात कर रहा था, लेकिन बहुत ही कम। वेंचाओ को ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी कि उसका क्यूटी उसे कम टाइम दे रहा है, लेकिन वेंचाओ कुछ नहीं करता। स्कूल टाइम ओवर हो जाता है। सिचन अपना ड्राइवर दोनों को लेने के लिए भेज देते हैं। ड्राइवर स्कूल से विंग और लेंजा को मेंशन लेके जाता है। जैसे ही दोनों मेंशन पहुंचते हैं, विंग भाग के अपने मॉम डैड के पास जाता है। विंग की आंखों से आंसू निकल रहे थे। कुछ समय पहले मिसिस लैन को लगा कि विंग उनके पास भाग के आ रहा है। जैसे उन्होंने अपनी बाहें खोली, लेकिन विंग मिसेस वी से जाके गले मिल गया और विंग ने मिसेस वी से पूछा, मॉम आपने इतना टाइम लगा दिया मुझे ढूंढने में। मिस्टर और मिसेस वी की भी आंखों में आंसू थे। दोनों बहुत ही टाइट से विंग को गले लगा लेते हैं और कहते हैं, बेटा फाइनली हमने तुम्हें ढूंढ लिया, तुम हमें छोड़ के कैसे जा सकते हो। अब लेंजा और मिसेस लैन का दिल थमा जा रहा था। वो मन में सोचते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, ये इसके रियल पेरेंट्स नहीं हो सकते, हम अपने विंग को नहीं खो सकते, अब हम क्या करें। लेंजा के भी आंखों से आंसू निकल रहे थे। उसे अंदर ही अंदर डर लग रहा था कि अब उसका विंग इस घर में नहीं रहेगा, उसके मॉम डैड उसे लेके चले जाएंगे। फिर मिसिस लैन बीच में बोलती है, आपको कुछ गलतफहमी हुई है, ये तुम्हारा विंग नहीं हो सकता। मिसिस वी को गुस्सा आ जाता है और वो कहती हैं, क्या हम झूठ बोल रहे हैं? क्या ये छोटा सा बच्चा झूठ बोल रहा है जो हमको देखते ही भाग के हमारे पास आया है? मिसिस लैन मिसिस वी से कहती है, मेरा ये कहने का मतलब नहीं है कि आप झूठ बोल रहे हो, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि दो साल का बच्चा आपको पहचान लिया? अगर ऐसी बात है तो आप डीएनए टेस्ट कराइए, उसकी रिपोर्ट भी सेम आएगी। जब मिस्टर और मिसेस वी विंग को ले जाने लगते हैं तो मिसिस लैन उनका रास्ता रोक के कहती है, क्या आप मुझे थोड़ा सा समय दे सकते हैं? मैं अपने बेटे को बुलाना चाहती हूँ। मिस्टर और मिसेस वी विंग की तरफ देखते हैं तो विंग भी कहता है, मॉम डैड प्लीज़ कुछ समय रुक जाइए, मैं गगा से मिले बिना नहीं जा सकता। मैंने गगा से प्रॉमिस किया था कि उनसे पूछे बिना मैं कहीं नहीं जाऊंगा, प्लीज़ थोड़ा सा इंतज़ार करिए। मिस्टर और मिसेस वी भी रुक जाते हैं और कहते हैं, ठीक है, बुलाइए अपने बेटे को। मिसिस लैन कांपते हुए हाथों से अपना मोबाइल निकालती है और सिचैन का नंबर डायल करती है। सिचैन जैसे ही मोबाइल पे अपनी मॉम का नंबर देखता है तो वो खुश हो जाता है कि फाइनली छः सालों में पहली बार उसकी मॉम का कॉल उसके फ़ोन पे आया है। सिचैन बहुत ही खुश होकर फ़ोन उठाता है, लेकिन वो फ़ोन पर मिसिस लैन की रुआंधी आवाज़ सुन के घबरा जाता है। मिसिस लैन कांपती हुई आवाज़ में कहती है, सिचैन जल्दी घर आओ और अपने डैड को भी लेके आओ। सिचैन को कुछ समझ में नहीं आता कि घर में आखिर ऐसा क्या हुआ जो उसकी मॉम ऐसे रो रही है और उसे जल्दी से बुला रही है।
सिचैन फ़ोन काट देता है और मिस्टर लैन के ऑफिस में जाता है और कहता है, डैड जल्दी घर चलिए, मॉम रो रही है और हमें घर बुला रही है। मिस्टर लैन भी घबरा जाते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ, उनकी वाइफ कभी भी जल्दी से नहीं रोती, जो रो रो कर हमें घर बुला रही है। वो जल्दी से अपने ऑफिस का सारा काम बंद करके बाहर निकल जाते हैं। मिस्टर लैन और सिचैन दोनों कार में बैठते हैं और मेंशन के लिए निकल जाते हैं। जैसे ही मेंशन के पास कार रुकती है, दोनों बाहर निकल के मेंशन के अंदर भागने लगते हैं। जैसे ही दोनों मेंशन के अंदर जाते हैं, उन्हें सब कुछ नॉर्मल लगता है, लेकिन एक बात उन्हें नज़र आती है कि सबकी आंखों में आंसू है। उन्हें समझ में नहीं आता कि आखिर सबके आंखों में आंसू क्यों हैं। फिर उनकी नज़र एक कपल पर पड़ती है जिनको वो दोनों अच्छी तरीके से जानते थे क्योंकि वो मीटिंग में कई बार मिल चुके थे। फिर सिचैन और मिस्टर लैन मिसेस और मिसेस वी को वो करते हैं और वो उनके वो का जवाब देते हैं। फिर सिचैन और मिस्टर लैन मिसेस लैन के पास जाते हैं। मिसेस लैन दोनों का हाथ पकड़ के उन्हें किचन की तरफ लेके जाती है और रो रो के कहती है, सिचैन किसी भी तरह विंग को रोक लो, वो विंग के असली पेरेंट्स हैं, वो विंग को अपने साथ ले जाएंगे और विंग इस घर की रौनक है, मैं विंग को नहीं भेज सकती। ये बात सुन के सिचैन घबरा जाता है, ऐसा नहीं हो सकता, विंग के पेरेंट्स यहाँ कैसे आ गए? उसने तो पुलिस को भी मना कर दिया था कि इसके पेरेंट्स को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, फिर उसके पेरेंट्स ने विंग को कैसे ढूंढ लिया? ऐसा कैसे हो सकता है? ये विंग के असली पेरेंट्स नहीं हो सकते, ऐसा नहीं हो सकता। फिर सिचैन मन में सोचते हैं, लेकिन ये न्यूज़ तो मैंने भी कई बार सुनी थी कि इनका दो साल का लड़का खो गया है, क्या वो दो साल का बच्चा यही था? नहीं, मैं अपने विंग को नहीं भेज सकता इनके साथ, ऐसा नहीं हो सकता। सिचैन अपने मॉम से कहता है, मॉम आप फिक्र मत करो, मैं कुछ करके देखता हूँ। मिसेस लैन बहुत ही उम्मीद भरी नज़र से सिचैन की तरफ देख रही थी और कह रही थी, बेटा प्लीज़ इस बार कुछ करो। जब सिचैन इतने सालों बाद अपनी मॉम के मुंह से अपने लिए बेटा सब सुनते हैं और खुश हो जाते हैं कि फाइनली छः साल बाद उसकी मॉम ने उसे अपना लिया, लेकिन क्या वो विंग को रोक पाएगा? फिर सिचैन लिविंग रूम में मिस्टर मिसेस वी के पास जाते हैं और कहते हैं, क्या मैं आपसे दो मिनट के लिए बात कर सकता हूँ? वो दोनों राज़ी हो जाते हैं और एक कोने में चले जाते हैं। सिचैन मिस्टर मिसेस वी से कहते हैं, प्लीज़ विंग को मत ले जाओ, ये हमारे जीने का सहारा है, प्लीज़ मत ले जाओ। मिस्टर और मिसेस वी सिचैन से कहते हैं, तुम्हारा दिमाग सही है, हम चार सालों से अपने बेटे को ढूंढ रहे हैं और तुम कह रहे हो उसे मत लेके जाओ, तुमने क्या समझा है अपने आप को? सिचैन मिस्टर मिसेस वी के सामने घुटनों पे आ जाते हैं। ये सारी चीज़ें विंग, लैंजा और मिस्टर मिसेस लैन भी देख रहे थे। फिर सिचैन मिस्टर मिसेस वी से कहते हैं, प्लीज़ समझिए, उसे यहीं रहने दीजिए।
सिचैन कहते हैं, आप चाहो तो मेरी सारी कंपनी ले लो। मिस्टर और मिसेस वी को गुस्सा आता है और वो कहते हैं, तुम्हें क्या लगता है हम पैसों के लिए अपने बेटे को बेच देंगे? तुम्हें क्या लगता है हम गरीब हैं? हमारे पास बहुत पैसे हैं, तुम बताओ चार साल उसे पालने का कितना लोगे? चाहो तो तुम, हम अपनी कंपनी तुम्हारे नाम कर देते हैं। सिचन ना में अपना सर हिलाते हैं और कहते हैं, मेरा ये मतलब नहीं था। मिस्टर और मिसेस लैन अपने बेटे को ऐसे गिड़गिड़ाते हुए देख रहे थे। फिर मिसेस लैन वहाँ जाती है और सिचैन के कंधे पे हाथ रख के कहती है, बेटा उसे जाने दो, कोई बात नहीं। सिचैन अपनी जगह पे खड़े हो जाते हैं और मिसेस लैन के गले लग के तेज तेज के रोने लगते हैं और कहते हैं, मॉम, विंग चला जाएगा। फिर मिसेस लैन कहती है, तुम फिक्र मत करो, हम बीच बीच में उससे मिलेंगे। इधर विंग सबसे मिलता है, फिर लास्ट में अपने गगा के पास जाता है और गगा से कहता है, गगा मैं जाऊँ? सिचन विंग के माथे पे किस करता है और उसे अलाउ कर देता है। विंग अपने पेरेंट्स के साथ उनके मेंशन में चला जाता है। विंग के पेरेंट्स की कार एक न्यू मेंशन के आगे रुकती है। मिस्टर और मिसेस वी विंग को गोद में उठाकर मेंशन के अंदर लेके जाते हैं। वो मेंशन बहुत ही बड़ा था, वहाँ की सारी चीज़ें एक्सपेंसिव थी। मिसेस वी अपने कमरे में जाकर एक नेकलेस लेके आती है और विंग को पहना देती है। फिर वो कहती है, विंग इसे हमेशा अपने पास रखना, ये नेकलेस में कुछ पावर है, तुम कहीं भी जाओगे या रहोगे तो मुझे पता चल जाएगा। विंग हाँ में अपना सर हिलाता है और कहता है, मॉम मैं इसे हमेशा अपने पास रखूँगा। इधर लैंड मेंशन में विंग के जाते ही सब बहुत ज़्यादा दुखी थे, सबको विंग की याद आ रही थी। लैंजा तो इतना ज़्यादा दुखी था कि वो सीधा अपने कमरे में चला गया बिना डिनर किए। सिचैन भी चुपचाप अपने कमरे में चला गया और किसी से बात नहीं की। मिस्टर और मिसेस लैन भी शांत थे। सारे सर्वेंट्स आपस में बात कर रहे थे कि कितनी जल्दी इस घर में खुशी आई और चली भी गई, सब कितने शांत हो गए हैं। इधर जब मिसेस वी विंग को अपने हाथों से खाना खिला रही थी तो विंग के मुंह से गलती से निकल जाता है, गगा अब और नहीं, अब मैं नहीं खाऊंगा। मिस्टर और मिसेस वी विंग को देखने लगते हैं। वो अपने पेरेंट्स को ये एहसास नहीं दिलाना चाहता था कि उसे लैंड फैमिली की याद आ रही है, इसलिए विंग एक ऑकवर्ड से स्माइल करता है और फिर अपने रूम में चला जाता है। मिस्टर और मिसेस वी को ये साफ पता चल रहा था कि विंग को अब उनकी आदत हो गई है। ये बात मिसेस वी को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी कि उनका बच्चा किसी और को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है। नेक्स्ट डे विंग स्कूल के लिए तैयार होता है। वह खुश था कि वह लैंजा से स्कूल में मिलेगा। इधर लैंजा भी स्कूल के लिए जल्दी तैयार होकर निकल जाता है। जब विंग स्कूल पहुंचता है तो लैंजा पहले से ही गेट पर विंग का इंतज़ार कर रहा था। विंग भाग कर लैंजा के पास जाता है और उसे हग कर लेता है। लैंजा को पता ही नहीं चलता कि अचानक विंग ने उसे हग क्यों किया। लैंजा का दिल जोर जोर से धड़कने लगता है।
फिर लेंजा जब विंग की आंखों में देखता है तो वो हैरान हो जाता है क्योंकि विंग की आंखों में आंसू थे। लेंजा एक नोटी स्माइल के साथ विंग से पूछता है, लगता है विंग को मेरी बहुत याद आ रही थी। विंग थोड़ा पीछे हटते हुए कहता है, बिल्कुल नहीं, मुझे तुम्हारी याद नहीं आ रही थी। फिर विंग अपनी क्लास में जाने लगता है और विंग के पीछे पीछे लेंजा जाने लगता है। लेंजा कहता है, विंग सुनो तो सही, मैं तो मजाक कर रहा था, सुनो मेरी बात। विंग अपनी क्लास में चला जाता है। जैसे विंग अपनी क्लास में घुसता है, विंग के दोस्त उससे पूछते हैं, विंग आज तुम सिचन गगा के साथ क्यों नहीं आए, आज तुम अलग कार में आए हो। विंग अपने दोस्तों को सारी बात बता देता है और वो कहता है कि सिचन उसके असली गगा नहीं थे, उन्होंने तो बस उसे चार साल पाला है। पूरे स्कूल टाइम में लेंजा विंग के पीछे पीछे घूमता है। स्कूल ओवर हो जाता है। सिचन लेंजा को लेने आता है। सिचन जैसे ही विंग को देखता है वो विंग के पास जाता है और उसे गोद में उठा लेता है। विंग कहता है, गगा मुझे नीचे उतारो, मैं आपके साथ नहीं जा रहा। सिचन कहता है, मैंने तुम्हारे डैड से पूछ लिया है, तुम स्कूल के बाद हमारे साथ जा सकते हो। विंग कहता है, सच में गगा? सिचन हाँ कहता है। लेंजा भी बहुत खुश हो जाता है। फिर लेंजा और विंग बैक सीट में बैठते हैं और कार लैंड मेंशन की तरफ जाने लगती है। इधर वी मेंशन में मिसेस वी विंग का इंतज़ार कर रही थी। जब विंग टाइम से घर नहीं पहुंचता तो नेकलेस की पावर से चेक करती है कि आखिर विंग है कहाँ, तो पता चलता है कि वो लैंड मेंशन में है। मिसेस वी गुस्से से फ़ोन निकालती है और अपने हस्बैंड के पास कॉल करती है और कहती है, तुम्हें पता है वो विंग को फिर अपने साथ लेके चले गए। मिस्टर वी अपनी वाइफ से कहते हैं, वो बिना पूछे नहीं लेके गए, सिचन का कॉल आया था मेरे पास, उसने मुझसे इजाज़त मांगी और मैंने हाँ कह दिया, मुझसे मना नहीं किया गया। मिसेस वी गुस्से से अपने पति से कहती है, तुम्हें पता है ना मैं चार सालों से उसका इंतज़ार कर रही थी और तुमने उसे इजाज़त दे दी कि स्कूल के बाद वो अपने साथ मेरे विंग को लेके चला जाए, ऐसा तुमने क्यों किया। फिर मिसेस वी गुस्से से फ़ोन काट देती है। इधर मिस्टर वी कहते हैं, अब मैं क्या करूं इसका, वो क्यों नहीं समझती कि विंग को भी उनकी याद आ रही थी और मैंने अगर अलाउ कर दिया तो क्या गलत किया। इधर लैंड मेंशन में जब सिचन विंग को मेंशन लेके आए, सब बहुत खुश थे। पूरा दिन बहुत आसानी से बीत जाता है। रात को डिनर करा के सिचन वापस विंग को उसके मेंशन लेके जाते हैं, लेकिन इस बात से मिसेस वी बिल्कुल खुश नहीं थी। दिन ऐसे ही बीतते चले जाते हैं। अब पूरा महीना हो गया था। सिचन हर रोज़ विंग को स्कूल से अपने मेंशन लेके जाता और रात को अब उसके मेंशन छोड़ के आता। मिसेस वी को बिल्कुल भी टाइम विंग के साथ नहीं मिल रहा था। ये चीज़ उन्हें बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। फिर मिसेस वी अपने पति से कहती हैं, मैं ऐसे नहीं रह सकती, कुछ करो। फिर मिसेस वी कहती हैं, गुरु माँ ने हमें इस दुनिया में रहने के लिए कहा है इंसानों के बीच, ऐसा तो नहीं कहा कि हम इसी सिटी में रहें, हम अपनी सिटी चेंज कर लेंगे। मिस्टर वी मिसेस वी को देखते रह जाते हैं और मन में सोचते हैं, आखिर ये भी तो माँ है, इसका कहना भी सही है, इसको बिल्कुल भी अपने बच्चे के साथ टाइम नहीं मिल रहा।
फिर मिस्टर वी भी हमें अपना सर हिला देते हैं और पूछते हैं कि तुम किस सिटी जाना चाह रही हो। मिसेस वी मिस्टर वी से कहते हैं, हम यूएसए चले जाएंगे विंग को लेके, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि हम कौन से सिटी गए हैं। मिस्टर वी सब कुछ अरेंज करते हैं यूएसए के लिए। मिस्टर वी कुछ ही दिनों में अपना सारा काम यूएसए शिफ्ट कर लेते हैं। मिसेस वी विंग से कहती है, बेबी अब तुम्हें इस स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है। विंग अपनी मॉम की तरफ देखने लगता है और पूछता है, मॉम लेकिन क्यों? मिसेस वी कहती है, कल हम यूएसए जा रहे हैं, अब तुम्हें इस स्कूल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अब तुम वहीं पढ़ोगे। विंग शौक हो जाता है। विंग कहता है, मॉम बस आज मुझे इस स्कूल जाने दो। मिसेस वी कहती है, अगर तुम लेंजा से आखिरी बार मिलना चाहते हो तो तुम मिल सकते हो, लेकिन मुझे प्रॉमिस करो कि तुम उसे नहीं बताओगे कि तुम यूएसए जा रहे हो। विंग हाँ में अपना सर हिलाता है और कहता है, मॉम मैं प्रॉमिस करता हूँ कि लेंजा को नहीं बताऊँगा कि मैं यूएसए जा रहा हूँ, लेकिन मैं एक आखिरी बार लेंजा से मिलना चाहता हूँ। मिसेस वी विंग को अलाउ कर देते हैं। विंग दुखी मन से स्कूल जाता है। विंग के चेहरे की चमक उड़ी हुई थी। स्कूल में पूरा दिन नॉर्मल बीतता है और लेंजा के साथ ही था। जब स्कूल ओवर होता है तो विंग अपने गले से वो नेकलेस निकाल के लेंजा को पहना देता है और लेंजा के गालों पर किस करते हुए कहता है, लेंजा मैं तुमसे ज़रूर मिलने आऊँगा। लेंजा को कुछ समझ नहीं आता, फिर भी वो कहता है, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। जब सिचैन की गाड़ी आती है तो सिचैन विंग को लिए बिना जा रहे थे। लेंजा सिचैन से पूछता है, ब्रदर आप विंग को नहीं ले जा रहे? सिचैन लेंजा से कहता है, विंग के डैड का कॉल आया था, आज विंग को कोई ज़रूरी काम है इसलिए वह हमारे साथ नहीं जा सकता। लेंजा दुखी हो जाता है। फिर लेंजा मन में सोचता है, सिर्फ आज का ही तो दिन है, कल तो विंग हमारे साथ टाइम स्पेंड करेगा ही। इधर वी मेंशन में सारी पैकिंग पूरी हो गई थी। जैसे ही विंग मेंशन पहुंचता है उसके माँ बाप उसका इंतज़ार कर रहे थे। मिस्टर और मिसेस वी विंग को लेते हैं और एयरपोर्ट के लिए निकल जाते हैं। फिर वो यूएसए के लिए एरोप्लेन पकड़ लेते हैं। इधर गुरुमा ध्यान लगा के सब कुछ देख पा रही थी। वो कहती हैं, तुम विंग को उसके किस्मत से दूर नहीं लेके जा सकते। तुम जितना उसे दूर ले जाने की कोशिश करोगे वो उतना ही अपनी किस्मत के पास आता जाएगा और स्माइल करने लगती है। नेक्स्ट डे लेंजा स्कूल जाता है और विंग का इंतज़ार करता है। पूरा दिन बीत जाता है लेकिन विंग का कुछ पता नहीं चलता। स्कूल ओवर होने के बाद सिचैन लेंजा को लेने आते हैं और वो भी विंग को ढूंढने लगते हैं। विंग का कुछ पता नहीं चलता तो लेंजा को गाड़ी में बिठा के वी मेंशन की तरफ बढ़ा देते हैं। वी मेंशन में कोई नहीं था। वो गार्ड से पूछते हैं कि मिस्टर और मिसेस वी कहाँ हैं? गार्ड कहते हैं, सर हमें नहीं पता कि वो कहाँ हैं, लेकिन वो कल ही चले गए हैं सारा सामान लेके।
सिचन और लैंजा अपने मेंशन पहुंच जाते हैं। मिसेस लैन विंग का इंतज़ार कर रही थी और सिचन से पूछती है कि विंग नहीं दिख रहा, तुम विंग को साथ नहीं लेके आए? सिचन अपनी मॉम से कहते हैं, मॉम हमें नहीं पता, हम उसके मेंशन भी गए थे, वहाँ पे भी उसका कुछ पता नहीं चला। गार्ड भी कह रहे हैं कि वो कल ही कहीं चले गए हैं। सिचन अपनी मॉम से कहते हैं, मैं पता करता हूँ कि वो कहाँ गए हैं। सिचन फ़ोन निकालते हैं और अपने आदमियों के पास कॉल करते हैं और कहते हैं, पता करो ये मिस्टर मिसेस भी कहाँ गए हैं। इधर लैंजा बहुत ज़्यादा परेशान था कि उसका विंग कहाँ चला गया। फिर उसे कल की बात याद आती है कि विंग ने कहा था कि तुम मेरा इंतज़ार करना, मैं ज़रूर आऊँगा, और उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं कि इसका क्या मतलब था। फिर वो अपने गले के लॉकेट को हाथ लगाता है और कहता है, विंग तुम कहाँ चले गए और तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम कहीं जाने वाले हो। जब मिसिस लैन और सिचन लैंजा को देखते हैं कि उसकी आंखों से आंसू निकल रहे हैं तो पूछते हैं, लैंजा तुम रो क्यों रहे हो, हम विंग को जल्दी ढूंढ लेंगे। लैंजा सिचन और अपनी मॉम को सारी बात बताता है जो कल स्कूल में हुआ था। फिर मिसिस लैन और सिचन का भी दिल बैठा जा रहा था कि आखिर इसका मतलब क्या है, वो कहाँ चले गए। फिर सिचन के फ़ोन पे एक कॉल आता है जो सिचन के ही आदमी का था। सिचन फ़ोन उठाते हैं और पूछते हैं कि कुछ पता चला? उधर से कॉल से आवाज़ आती है कि नहीं, कुछ पता नहीं चल पाया, ऐसा लग रहा है कि कोई सोर्स रोक रहा है उनके बारे में पता लगाने के लिए। इधर मिस्टर और मिसेस भी यूएसए पहुंच जाते हैं और एक अपने नए मेंशन में चले जाते हैं। फाइनली मिसेस भी खुश थी कि अब उसके बेटे को उससे कोई दूर नहीं करेगा, अब वो अपना सारा टाइम अपने बेटे के साथ बिता सकती है। लेकिन विंग का चेहरा उतरा हुआ था क्योंकि उसे पता था कि अब बहुत साल लग जाएंगे उसे अपने लैंजा से मिलने के लिए और अपने गगा से मिलने के लिए। कुछ समय बीतता है और विंग का एडमिशन यूएसए के स्कूल में करा दिया जाता है। इधर लैन फैमिली अपनी पूरी ताकत लगा के विंग को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो कुछ पता नहीं लगा पा रहे थे कि आखिर विंग को धरती खा गई या आसमां, क्योंकि कुछ पता नहीं लग पा रहा था। यूएसए में विंग का स्कूल में आज पहला दिन था। विंग स्कूल के लिए तैयार होता है और अपनी नई लाइफ के लिए पहला कदम बढ़ाता है। मिस्टर वी विंग को कार में बिठाते हैं और उसके नए स्कूल में लेके जाते हैं। जैसे ही उनकी कार नए स्कूल के पास रुकती है, विंग की नज़र एक लड़की पर पड़ती है जो कि स्कूल के गेट के पास खड़ी थी और उसके आंखों से आंसू निकल रहे थे। विंग अपने डैड से कहता है, डैड आप मुझे दो मिनट दीजिए, मैं अभी आता हूँ। मिस्टर वी विंग को अलाउ कर देते हैं और कार के पास विंग का इंतज़ार करते हैं। विंग उस लड़के के पास जाने लगता है। मिस्टर वी की भी नज़र उस लड़की पर पड़ती है। फिर मिस्टर वी मन में सोचते हैं, उनका बच्चा कितना Pure soul है, वो किसी की भी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। जैसे ही वो किसी की आंखों में आंसू देखता है, उसे चुप कराने चला जाता है। फिर मिस्टर वी स्माइल करने लगते हैं। विंग उस लड़की के पास जाता है और उससे पूछता है, तुम रो क्यों रही हो? वो लड़की बहुत ही रूड तरीके से बोलती है, इससे तुम्हें क्या मतलब, तुम अपने काम से काम रखो और मुझे अकेला छोड़ दो। वो लड़की करीबन विंग की उम्र की ही है। विंग उस लड़की के पास बैठ जाता है और कहता है, चलो ठीक है, मत बताओ तुम क्यों रो रहे हो, तुम ये तो बता सकते हो तुम्हारा नाम क्या है। वो लड़की विंग की तरफ देखने लगती है और कहती है, मेरा नाम ईमा है। फिर विंग कहता है, मैं इस स्कूल में न्यू हूँ, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? ईमा कहती है, लेकिन मेरा आज इस स्कूल में लास्ट डे है। विंग पूछता है, क्यों? ईमा कहती है, एक मंथ पहले उसके पेरेंट्स का एक्सीडेंट हो गया था और उसके पास स्कूल की फ़ीस जमा कराने के पैसे नहीं हैं, इसलिए टीचर उसे स्कूल में एंट्री नहीं करने दे रहा। विंग स्माइल करता है तो लड़की गुस्से में कहती है, तुम स्माइल क्यों कर रहे हो? विंग कहता है, इतनी छोटी सी बात के लिए तुम रो रही हो, चलो मेरे साथ। विंग उस लड़की का हाथ पकड़ता है और खींचते हुए अपने डैड के पास ले जाता है। उसके डैड उसी की तरफ देख रहे थे और देखकर हैरान हो रहे थे कि वो लड़की को खींचते हुए मेरे पास क्यों लेके आ रहा है। फिर विंग अपने डैड को सारी बात बता देता है। मिस्टर वी ईमा से कहते हैं, तुम रोना बंद करो, मैं तुम्हारे डैड की तरह हूँ, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। ईमा हाँ में अपना सर हिलाती है और मन में सोचती है, ये लोग कितने अच्छे हैं, आज तक उससे कोई दोस्ती तक करने नहीं आया और ये लोग बिना मदद मांगे इसकी मदद करने आए हैं। मिस्टर वी ईमा और विंग को प्रिंसिपल रूम में लेके जाते हैं और प्रिंसिपल से कहते हैं, विंग का आज पहला दिन है, इसका ख्याल रखना और ईमा से आज के बाद कभी भी फीस मत मांगना, उसकी सारी स्टडी की जिम्मेदारी मेरी। प्रिंसिपल हाँ में अपना सर हिलाते हैं। फिर मिस्टर वी उस स्कूल से चले जाते हैं। विंग और ईमा सेम क्लास में थे, इसलिए दोनों एक साथ क्लास में एंट्री करते हैं। ईमा को देख के सब मुंह बनाने लगते हैं क्योंकि इस क्लास में ईमा का कोई भी दोस्त नहीं था, वो ज़्यादातर अकेले ही बैठा करते थे। लेकिन जब बच्चे विंग को देखते हैं वो एक क्यूट सी स्माइल देने लगते हैं क्योंकि विंग बहुत ही प्यारा लग रहा था। विंग अपना इंट्रोडक्शन सबको देता है और कहता है, मेरा नाम विंग है और मैं आशा करता हूँ कि हम सब अच्छे दोस्त बन सकें। जब विंग अपने लिए सीट ढूंढता है, सब बच्चे उसे अपने पास बिठाना चाहते थे, लेकिन वो ईमा के साथ जाके बैठता है। ईमा बहुत ही प्यारी स्माइल विंग को देती है कि आज पहली बार कोई उसके पास भी बैठना चाह रहा है। इधर बीजिंग में लैंड मेंशन में सब बहुत परेशान थे कि इतने दिन हो गए वो भी फैमिली का पता नहीं लगा पाए। उन्हें पता नहीं चल रहा था कि अचानक से वो कहाँ गायब हो गए और आखिर उनके गायब होने की वजह क्या है।
सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे। फिर मिसेस लैन कहती है, मुझे लगता है वो हमारी वजह से भागे हैं। सब लोग मिसेस लैन को देखने लगते हैं। फिर मिसेस लैन कहती है, मुझे ऐसा लगता है कि विंग को हमने अपने पास रख के मिसेस वी का दिल दुखा दिया, क्योंकि उनको अपने बच्चे के साथ टाइम नहीं मिल रहा था, इसलिए वो हमसे दूर लेके चली गई। मिस्टर लैन कहते हैं, तुम गलत सोच रही हो, वो ऐसा क्यों करेंगे? मिसेस लैन कहते हैं, तुम माँ का दिल नहीं समझोगे, ज़रूर यही कारण है। लैंजा हर रोज़ उस लॉकेट को छूकर विंग से बातें किया करता था। वो बहुत ज़्यादा बेचैन था कि आखिर समय कब बीतेगा और वो अपने विंग से कब मिलेगा, क्योंकि विंग ने उससे प्रॉमिस किया था कि वो ज़रूर उससे मिलने आएगा। ये सोचकर वो दिन काट रहा था। लैंजा ब्रेकफास्ट करके स्कूल के लिए निकल जाता है। स्कूल के अंदर उसका बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। फिर बेंचा उसके पास आता है और लैंजा से पूछता है, लैंजा तुम्हें पता है कि मेरा क्यूटी कहाँ है? मैं कई दिनों से उसको ढूंढ रहा हूँ, लेकिन वो मुझे मिल नहीं रहा। लैंजा बहुत ही गुस्से से वेंचाओ की तरफ देखने लगता है और गुस्से से कहता है, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि वो तुम्हारा क्यूटी नहीं है, कितनी बार तुम्हें समझाना पड़ेगा। इस बात के लिए दोनों की लड़ाई होने लगती है। ये चीज़ टीचर देखती है तो फिर दोनों को शांत करा के अलग अलग करा देती है। टीचर दोनों के पेरेंट्स को बुला के उन दोनों को घर भेज देती है और कहती है कि आइंदा इन दोनों की लड़ाई नहीं होनी चाहिए। पेरेंट्स अपने अपने बच्चे को घर लेके चले जाते हैं। जब लैंजा घर पहुंचता है तो मिसेस लैन गुस्से में कहती है, तुमने फिर से चालू कर दिया स्कूल में लड़ाई करना। जब विंग था तुम्हारी शिकायतें कम आती थी, लेकिन अब फिर से स्टार्ट हो गया। लैंजा कुछ कहे बिना अपने रूम में चला जाता है और अपने रूम में रोने लगता है और कहता है, विंग तुम जल्दी आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। इधर यूएसए में ईमा अब विंग के साथ उसके घर रहने लगी, क्योंकि उसके पेरेंट्स नहीं थे। मिस्टर और मिसेस वी ईमा से विंग की तरह ही प्यार करते थे। वो ईमा की हर ज़रूरत पूरी करते थे। धीरे धीरे समय बीतता है और पूरे दस साल बीत गए थे। ईमा विंग को सब दोस्त नहीं मानते थे और दिल ही दिल में विंग से प्यार करने लगी थी। विंग को ये बात नहीं पता थी कि ईमा उससे प्यार करती है। वो ईमा को सिर्फ दोस्त की नज़र से देखता था और बीच बीच में उससे फ्लर्ट भी किया करता था। लेकिन ईमा का प्यार ऑब्सेशन में बदल रहा था। वो विंग के प्रति ऑब्सेस हो गई थी। वो किसी को भी विंग के पास नहीं आने देती थी। ईमा ने मिस्टर और मिसेस वी की मदद से अपना एक छोटा सा बिजनेस खोला था जो काफ़ी अच्छा चल रहा था। वो अपना सारा खर्चा खुद उठाती थी।
विंग और ईमा ब्रेकफास्ट करते हैं और स्कूल के लिए निकल जाते हैं। स्कूल में काफ़ी लोग विंग को पसंद करते थे, उसे अपना बॉयफ्रेंड बनाना चाहते थे, लेकिन सब ईमा के डर के कारण विंग के पास नहीं आते थे, क्योंकि उन्हें पता था ईमा जैसी दिखती है वैसी है नहीं। उसने काफ़ी लोगों को गायब करा दिया था जिन लोगों ने विंग के पास जाने की कोशिश की थी, लेकिन विंग को नहीं पता था जो उससे आज दोस्ती करते हैं कल उसे इग्नोर क्यों करने लगते हैं। ईमा विंग से हमेशा ये कह देती थी कि कोई बात नहीं, कोई तुम्हारे साथ हो ना हो, मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगी। विंग भी उसकी बात मान लिया करता था। आज जब विंग और ईमा स्कूल में आए तो उन्हें पता चला कि आज स्कूल में एक नए बच्चे का एडमिशन हुआ है। ईमा मन में सोचती है कि फिर उसे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। जैसे ईमा ने सोचा था वैसा ही हुआ। जब विंग उस नए बच्चे से मिला तो नए बच्चे को विंग बहुत ही पसंद आया और वो विंग को अप्रोच करने के लिए आ गया। ये बात ईमा को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी, लेकिन वो अपनी नकली स्माइल विंग को दिखाती है। लेकिन देखने वाला साफ बता सकता था कि ईमा की आंखों में सिर्फ गुस्सा है। स्कूल का टाइम ओवर हो जाता है। विंग और ईमा स्कूल से मेंशन के लिए निकलते हैं, लेकिन जब वो गेट पे पहुंचते हैं तो ईमा विंग से कहती है, विंग तुम मेंशन चले जाओ, आज मुझे थोड़ा सा काम है, मैं थोड़े समय बाद आऊँगी। विंग कुछ नहीं कहता, लेकिन मन में सोचता है इसे हमेशा कुछ ना कुछ काम होता है, आखिर ये जाती कहाँ है मुझे बिना बताए। फिर विंग मेंशन के लिए निकल जाता है। इधर ईमा किसी को कॉल करती है और कहती है, मैं तुम्हें एक फ़ोटो भेज रही हूँ, उसे मेरे पर्सनल अपार्टमेंट में लेके आओ। कुछ समय बाद हमें दिखाया जाता है कि वही लड़का जो विंग को अप्रोच कर रहा था कुर्सी में बंधा हुआ है। ईमा उसके पास जाती है और कहती है, तुम्हें उसे अप्रोच करने से पहले ये जान लेना चाहिए था कि वो सिर्फ मेरा है। वो लड़का डर के मारे रोने लगता है और कहता है, मुझे नहीं पता था कि विंग पहले से ही तुम्हारा है, प्लीज़ मुझे जाने दो, मुझे कुछ मत करो। ईमा तेज तेज की हंसने लगती है और कहती है, तुम रोते हुए कितने अच्छे लग रहे हो। ईमा अपने गुंडों से उस लड़के को बहुत पिटवाती है, लेकिन जान से नहीं मारती और रास्ते में छोड़ देती है। फिर कुछ समय बाद ईमा मेंशन पहुंच जाती है और विंग के कमरे में जाती है। विंग ईमा से पूछता है, तुमने इतना टाइम कहाँ लगाया, तुम कहाँ चली जाती हो मुझे छोड़ के हमेशा। ईमा मन में कहती है, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगी। फिर ईमा स्माइल करते हुए विंग को कहती है, क्यों तुम दो घंटे भी मेरे बिना नहीं रह सकते, तुमने मुझे बहुत मिस किया क्या? विंग ईमा से कहता है, लगता है तुम मेरे साथ रह रह के फ्लर्ट करना सीख गई हो, मैंने तुम्हें काफ़ी कुछ सिखा दिया है। फिर दोनों हंसने लगते हैं। इधर बीजिंग में लैंजा बहुत ज़्यादा हैंडसम हो गया था। काफ़ी लड़कियां उस पर मरती थी, लेकिन वो सिर्फ विंग का इंतज़ार कर रहा था। वो हर रोज़ विंग को याद किया करता था। लैंजा ने इन दस सालों में अपना दिल बहलाने के लिए बॉक्सिंग सीखी थी। उससे कोई भी बॉक्सिंग में जीत नहीं सकता था।
लैंजा को बहुत सारी लड़कियां अप्रोच किया करती थी, लेकिन लैंजा किसी को भाव नहीं दिया करता था। वो हमेशा किसी को अपने पास भटकने भी नहीं देता था। लैंजा को कॉलेज में सब रूड, कोल्ड, एरोगेंट कहने लगे थे, लेकिन इससे लैंजा को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उसे बस अपने विंग का इंतज़ार था, आखिर विंग अपना वादा कब पूरा करेगा और वो कब उससे मिलने आएगा। लैन सिचैन भी हमेशा विंग को याद किया करते थे कि उनका क्यूट बेबी अब कैसा दिखता होगा, क्या वो सिचैन को पहचानेगा। लेकिन सिचैन इन दस सालों में मिस्टर और मिसेस वी को ढूंढ नहीं पाए थे। उन्होंने बहुत कोशिश की थी, लेकिन वो उनका पता नहीं लगा पाए। मिस्टर और मिसेस लैन को पता था कि उनके दोनों बच्चे विंग को याद किया करते हैं, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकते थे। इधर यूएसए में विंग रात को बहुत तेज की चिल्लाकर उठता है, नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। विंग के माथे पे पसीना था और उसका शरीर बुरी तरह से कांप रहा था। ये आवाज़ सुन के मिस्टर और मिसेस वी और ईमा विंग के कमरे में आ गए और उन्होंने विंग से पूछा कि क्या हुआ तुम्हें, तुम इतनी तेज क्यों चीखे इतनी रात को। लेकिन विंग उन्हें कुछ नहीं बताता। फिर मिसेस वी कहती है, तुम्हें कोई नाइटमेयर आया है क्या? विंग अपना सर हाँ में हिलाता है। मिसेस लैन कहती है, आज मैं तुम्हारे पास ही सो जाती हूँ, और वो ईमा और मिस्टर वी को उनके कमरे में भेज देती है। विंग अपने मन में सोचता है, आखिर ये कुछ दिनों से हो क्या रहा है, उसे क्या नज़र आ रहा है। वो मन में ही सोच के कहता है कि उसके सिचन गगा उसकी शकल जैसे आदमी को एक हील के नीचे धक्का कैसे दे रहा है। विंग को कुछ रातों से पिछले जन्म की झलकियाँ नजर आने लगी थी। कभी विंग को नजर आता था कि सिचन किसी को धक्का दे रहे हैं जो बिल्कुल उसी की शक्ल का है। कभी उसे अपने पुराने अपार्टमेंट की झलकियाँ नजर आते थे जिसमें मिसेस लैन एक कमरे में लेटी हुई है और मिस्टर लैन उसके लिए खाना बना रहे हैं। कभी उसे एक छोटा सा क्यूट बच्चा नजर आता। विंग को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, आखिर ये लगातार उसे इस टाइप के सपने क्यों आ रहे हैं। क्या उसे अपने मॉम डैड को ये सब बता देना चाहिए? फिर विंग मन में ही कहता है, हाँ मैं सुबह ब्रेकफास्ट में सबको इस सपने के बारे में बताऊंगा और मुझे बीजिंग जाना पड़ेगा। मुझे पता लगाना पड़ेगा कि इन सपनों का आखिर मुझसे कनेक्शन क्या है। ये सोचकर विंग अपनी आंखें बंद कर लेता।